हाई टीम तो यह हम लखनो किचन का बीडी कर रहे थे तो अभी हम लोग खड़े हैं इंजिनरिंग कालें से थोड़ा सा पहले बैक साइड में जो यह कामर्सियल प्रॉपर्टी सारा आता है और यह थोड़ा इंडेस्टियल एरिया ही पड़ता है यह देख सकते हैं आप बैक साइड का कि यह पूरी बिल्डिंग है अब बिल्डिंग के जेश्ट ठीक सामने ड्रिनेज लगा हुआ है यह देख सकते हैं अंदर से भी तो हमें जो प्रॉपर्टी मिली है वह अलेडी स्वीगी का किचन है उसमें सारा सेटेव करके रखा हुआ है तो यह हम बिल्डिंग के बैक साइड में है बैक साइड में ही इसका फ्रेंट है तो यह आप यह देख सकते हैं सीसे का लेडी ग्लास लगा हुआ है जो की बारे दज ग्यारे फिट का है यह अपना एंट्रेंस है इसके अंदर पूरी छह अजार की प्रापर्टी है जो की अलेडी सुगी का पहले यहां पर किचन था तो मैं आपको दिखाता हूँ अलग अलग रूम्स बने हैं तो यह फ्रेंट में दिखाता हूँ है सामने यहां पर लेटरिन बात्रूम है और यहां फ्रेंट देख सकते हैं इधर से भी इंट्री कर सकते हैं यहां पर और यह फ्रेंट देख सकते हैं यह कोकिंग एरिया है जहां पर आलेडी का सिलेंडर लगे हुए है एक्सार्ट लगा हुआ है यह देख सकते हैं यह आइस्क्रीम का एरिया है यहां पर हम आइस्क्रीम स्टोर करके रखते थे यहां पर हम आइस्क्रीम स्टोर कर सकते हैं यह तीसरा रूम इसके हाइट टोटल 11 फिट है नीचे सीलन से लेकर नीचे ग्राउंड से लेकर उब्रम बीम तक वेखते हैं चोथे रूम में आता है यह देख सकते हैं और हर जेगें ऊपर कनेक्टेड है एक जास्ट का यहां पर लाइट की सुविदा नहीं है मतलब इसकंब्रे में यह पानी की पाइफ है अंदर यह पाइब नहीं पाइब डरी अप्र मतलुदाइग नहीं पाइब रफ जास्ट की शुक्र यह पनले नहीं पाइब रफूम् यहां पाहर की तरफ तो बैक साइड में यहां पर में बिल्डिंग्स है बैक साइड में इसके पीछे और इसके कि राइट साइड में इतना इस्पेस खा लिए अगर आप बात करें ही राइट साइड में इतना इस्पेस खा लिए अब हम आपको लेफ्ट साइड में दिखा देते हैं तो यह प्रापर्टी का लेफ्ट साइड है आप देख सकते हैं कि तो हम इस साइड हम एकजॉस्ट निकालने को मिला है फ्रेंट से एर आएगा और हम उस साइड में भी एकजॉस्ट अपन निकाल सकते हैं यहां पानी के इसोविदा मिलेगी इलेट्रिसिटी की बात चल लगी है, इलेट्रिसिटी की भी मिल जाएगी, प्रापर ड्रेनेज है, और ये सब पार्किंग एरिया है अपना, ये अप देख सकते हैं, यहाँ पे अपना पार्किंग कर सकते हैं,